देखते हैं Madhuban Bapudham का एफ ब्लॉक का मैप। एफ ब्लॉक गोविंदपुरम और स्वर्ण जयंतीपुरम के बराबर में है। इसकी कनेक्टिविटी मिलती है हमारे को 30 मीटर वाइड रोड से, यानी कि 100 फुट रोड से। यहाँ पर देखिए ये पार्क है, बिल्कुल 100 फुट रोड के बराबर में एक पार्क दिया है। इस पार्क पर ये प्लॉट्स 60 स्क्वायर मीटर के हैं। 104 नंबर से लेकर 118 नंबर तक 60 स्क्वायर मीटर के प्लॉट। देखिए फाइव इंटू ट्वेल्व, पाँच मीटर इनका फ्रंट है, 12 मीटर ये गहरे हैं। बिल्कुल सटा हुआ ये पार्क है और ये पार्क भी बहुत बड़ा है। नंबरिंग दी हुई है हर प्लॉट के सामने। हाई टेंशन वायर जा रहा है एफ ब्लॉक के बीच में से। ये देखिए यहाँ पर सीवर ट्रीटमेंट प्लांट है, लेकिन ये सीवर ट्रीटमेंट प्लांट भी मॉडर्नाइज्ड होते हैं, इसमें कोई स्मेल वगैरह नहीं आती है। यहाँ पर ये देखिए हाई स्कूल है। प्लॉट नंबर 1 बिल्कुल रोड के बराबर में है। यहाँ पर 90 स्क्वायर मीटर और 60 स्क्वायर मीटर के ही प्लॉट आपको मिलेंगे एफ ब्लॉक में, ना कोई प्लॉट इससे बड़ा है। कॉर्नर के कुछ प्लॉट बड़े हो जाते हैं। देखिए ये पार्क है, ये भी पार्क है। यहाँ पर ग्रुप हाउसिंग है। ये देखिए पार्क है, ये 9 मीटर रोड। यहाँ पर देखिए 9 मीटर वाइड रोड है, 7.5 मीटर वाइड रोड। तो इन प्लॉट्स की खासियत ये हो जाती है कि पीछे आपको पार्क मिलता है, फ्रंट में 9 मीटर वाइड रोड मिलती है। यहाँ पर एक 60 स्क्वायर मीटर का प्लॉट मकान बना हुआ है, आप आएंगे तो आप देखेंगे। यहाँ पर एक सफ़ेद रंग का मकान बना हुआ है, इसके पीछे भी 90 स्क्वायर मीटर के प्लॉट में कंस्ट्रक्शन हो रहा है। तो एफ ब्लॉक बोलते इसको Madhuban Bapudham है, लेकिन बिल्कुल ये गोविंदपुरम और स्वर्ण जयंतीपुरम के पास है। स्वर्ण जयंतीपुरम और गोविंदपुरम में अभी बहुत ज़्यादा रेट्स हो गए हैं, उसके कंपैरिजन में है एफ ब्लॉक में अभी बहुत कम रेट्स हैं। यहाँ पर एफ ब्लॉक में देखिए post office, Mother Dairy, nursing home, nursing home. यहाँ पर ऑटो चलते हैं, कनेक्टिविटी बहुत अच्छी है, काफ़ी चौड़ी सड़क है। ग्रुप हाउसिंग अभी यहाँ पर बनी नहीं है, कंस्ट्रक्शन यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है, लोगों ने रहना भी शुरू कर दिया है। बहुत अच्छा ब्लॉक है ये एफ ब्लॉक। 60 मीटर के प्लॉट, इसका मतलब ये 72 गज हो गया। मीटर को 1.2 से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो रफ आइडिया से वो गज में कन्वर्ट हो जाता है। जैसे 90 मीटर का प्लॉट है तो 90 इंटू वन पॉइंट टू करेंगे आप तो 108 आ जाएगा। तो 90 मीटर का मतलब 108 गज के प्लॉट।
देखिए यहाँ पे भी हाई स्कूल है इन प्लॉट्स पे। सीवर ट्रीटमेंट प्लांट के बराबर में पार्क दिया है बहुत बड़ा, ये पार्क है, इधर पार्क है। नौ मीटर रोड पर ये प्लॉट मिल रहे हैं आपको। देख सकते हैं आप नंबरिंग। कोने का प्लॉट देखिए साठ नंबर का प्लॉट ये कोने का है। इधर एक सौ चार नंबर का प्लॉट कोने का है, इधर एक सौ अठारह नंबर का प्लॉट कोने का है। ये बारह मीटर, ये नौ मीटर वाइड रोड है। यहाँ से आप एंटर होंगे तो ये बारह मीटर वाइड रोड है और यहाँ पर आपको एक सफ़ेद रंग का मकान बना हुआ मिलेगा। देखिए यहाँ पे स्कूल है, कम्युनिटी सेंटर है। यही चौड़ी सड़क आगे जा कर के ई ब्लॉक चली जाती है और फिर आपको वहाँ पर एक बुनकर मार्ट मिलता है। बुनकर मार्ट एक बहुत बड़ा मॉल है जिसको शालीमार ग्रुप बना रहा है। समय समय पे न्यूज़पेपर में आता रहता है कि उसमें फूड कोर्ट बनेगा और चीज़ें बनेगी, लेकिन पता लगेगा कि उसमें क्या बनेगा आने वाले टाइम में। यहाँ पे भी देखिए हाई स्कूल है। देखिए सिक्स इंटू फिफ्टीन नब्बे स्क्वायर मीटर के प्लॉट हैं, बारह मीटर वाइड रोड पे। देखिए रोड की चौड़ाई भी बहुत ज़्यादा दी है यहाँ पर। जो पार्क फेस प्लॉट्स हैं वो साढ़े सात मीटर रोड पर हैं। अगर आप कहीं पे फ्लैट लेने जा रहे हैं तो उससे अच्छा ये है कि आप प्लॉट ख़रीदें और उसमें आप कंस्ट्रक्शन करें। इसमें आपको ज़मीन और छत दोनों आपकी होगी। यहाँ पर भी आप आएंगे तो ये यहाँ पर एक घर बना हुआ मिलेगा आपको साढ़े सात मीटर वाइड रोड पे पार्क फेस। तो आप उससे भी आइडिया लगा सकते हैं कि आपका साठ स्क्वायर मीटर का मकान किस तरीके का होगा।